हाई फ्रेंग्स बेलकम बैक आप सब लोग ये सदावगार के पौदे के बारे में तो जानते ही होंगे ये हर जेगे मिल जाता है हम इसे अपने घर की सोबा बढ़ाने के लिए अपने आंगन में बाल कनी में लगाते हैं इसके फूलों को भगवान पर जड़ाते हैं ये पौदा सादा रड़्था दिश्ता जरूर है लेकिन इसके अंदर इतने दिद्वे उसेदी गूर पाए जाते हैं कि मैं आपको बताओं भी तो आप ये प्लांट जरूर अपने धर पर लेकर आओगे भारत में इसकी दो प्रजाती पाई जाती हैं जिनको हम उसेदी के रूप में लेते हैं एक ये जो गुलागी कलर है फूलों का और एक सफेद कलर आता है जो मेरे पास नहीं है आजकल इसकी हाइबरे बराइटी में बहुत से कलर आते हैं रंग रंगी फूल आते हैं लेकिन बे पौदे औसे दी के काम में नहीं आते हैं फ्रेंट्स शरीर को निरोग अपने से ज़्यादा दुनिया में कोई भी महत्रेपूर कार रहे नहीं है इस पौदे को हम अपने घर में आंगन में गमले में लगाएं और घट की सुभा बढ़ाने के साथ साथ सौस्त रहें आज मैं आपको इस एक वीडियो में बताऊंगी कि इस पौदे की केर कैसे करनी है इसकी मेडिशनल वैल्यू क्या है और उसको यूज कैसे करना है तो फ्रेंट्स चलते हैं हमारे चैनल साकुंतलम योग एंड आइव वेड़ मैं फैंठ्स ये हारडी प्लांट है ये फूलसन में भी सर्वाइब कर लेता है और जहां धूप कम आती है जहां 3-4 जंटे धूप आती है वहाँ भी अच्छा सर्वाइब कर लेता है नीस अच्छा गरोह होता है लेकिन इसके फूल जहां पर दूप ज़्यादा रहेगी वहां ज़्यादा अच्छे आते हैं ये बारे मासी पौदा है इसके फूल बारे महीं में आते हैं लेकिन गर्मियों में ज़्यादा आते हैं और फिंटर में थोड़े कम आते हैं इस पौदे को पानी की जवर्वत फर्म पड़ती है, इंसेट अगर हम भूल जाते हैं, साथ पास दिन पानी देना, तब दी इस पौदे का कुछ नहीं बिगरता, ये पौदा भराव नहीं होता है, फिर भी हमें इसमें रोज पानी देना है, जैसे जहां ज्यादा धूप पानी जन्दी सुख जाएगा, तो हमें इसकी मिट्टी को चेक करके पानी देना है, जब इसकी मिट्टी ड्राय हो जाएगी, तब पानी देना है, और हमें पानी देते हुए धिहान रटना है, कि इसमें पानी खड़ा ना रहे, पानी नीचे से निकल जाए, जितना कम ही देना है जब इत्ती ड्राय होगी तब ही पानी देना है मिट्टी के लिए हमें इसमें नौर्मल गारडन स्वाइल और थोड़ी सी रेट रेट नहीं है तो कोको पीट आती है ने तो ड्राय लिप्ट का चूड़ा करके भी हम मिट्टी में मिला सकते हैं और थोड़ी सी पॉम्मी कमपोश्ट या फिर गोवर्ट की हाथ तो ये पॉदा हाड़ी प्रांट है इसके लिए कोई खास स्वाइल की ज़रूत नहीं है फिर भी वसमें ऐसी स्वाइल त्यार करनी है कि हमारी मिट्टी पर्थर ना रहे और इसकी 15 दिन में गुड़ाई करते दबाएस करने से उसकी जड़ homeland Heil notनie को यह तो ये प्रांच नमें के लिए पर थे क्रांज करना है है कोबच की अद्लाने के लिए हमिले होता है को चोचोचा कणके लिए पानी में विबार देना में पर इसको चूरा करके ри कर सकते हैं और इसके लिकिट को भी हम मिर्टी मे डाल सकते हैं वो एक अच्छी लिक्यूट खाद होती है और हमारे पास कोवर्ट की खाद अर्वल लेवल नहीं है तो हम इसके पदले और भी कोई खाद ले सकते हैं जैसे किचिन की कमपोश्ट होती है या फिर और भी और गैनिक खाद मार्कित में मिल जाती है हमें इस पौदे को ज़्यादा खाद देने की जरुवत नहीं है साल में दो बार भी रहेंगे तब भी हमारा पौदा अच्छे से जरुष्ट करेगा और पेस्टिसाइट के लिए तो मेरे साब से कुछ जरुवत ही नहीं है इस प्लांट में कोई फंगर्स कोई कीरा नहीं लगता है मेरे प्लांट में तो अभी तक कोई भी कीरा नहीं लगा है फिर भी हम जैसे वाकी सब प्लांट को मंदली पेस्टिसाइट करते हैं नीम ओयल से और फिक कोई दूसरे पेस्टिसाइट से जो ऑर्गनिक है उससे हम सोभी इस्पर करेंगे तो कोई बुराएं नहीं है ने कि यह जमांट इजी सुब्रोजनें यह आसानी से कहीं पर भी ग्रोजफ हो जाता है इसे जह meinem प्रणा सकते हैं इसकी हम कर्ँटिंग भी लगा सकते हैं ओपर से काट लिया और हमने मृत्ती मड़ा दिया तो इसकी ग्रोथ अच्छी हो जाती है और जब ये प्लांट मैच्चुर हो जाता है उसमें फली आती है उसमें सीट्स होते हैं ये मैंने सीट्स से ही लगाए हुए प्लांट है कुछ चार-पच मेने पुराने प्लांट है डाइविटीच एक आम समस्या बन गई है ज्यादा तर लोग इसका सिकार होते हैं ऐसे लोगों को अपनी जीवन सेली और खानपान के दगीगों को बदलना पड़ता है तब ही वे पुद को स्वस्थ रख पाते हैं इसके साथी उन्हें कई दवाओं का सहरा लेना पड़ता है सदा बहार की पत्तियाँ डाइविटीच रोग के लिए काफी फाइदे मंन होती हैं इस वादे में सोस से ज़्यादा कल्कलाइड होते हैं जो कि हमारे सरीच के लिए बहुत फाइदे मन होते हैं जिनको दाइविटीच है वो इसके दो-तिन फूल दो-तिन पत्तियां लेके चबा भी सकते हैं अगर चबाने को अच्छा नहीं लग रहा है तो उसका काड़ा बना कर भी ले सकते हैं उसका रस निकाल कर भी ले सकते हैं जिनको हाई फ्लेट त्रेसर की समझ्या है वे इसकी एक या दो पत्ती डेली चबाएं खाले पेट उपर से पानी पीलें काफी फाइदे मन होता है इसकी पत्तियों का रस हम बालों में ऑईल की तरह लगा सकते हैं इससे बालों की ग्रोथ काफी अच्छी रहती है और इसकी प इसकी पत्ती को तोने में कुछ दूद जैसा पदास निकलता है जहां खुजली हो रही होती है वहां लगाने के लिए यह बहुत अच्छा लिकिर है चैरे के दाग धबे च्छाईयों के लिए यह काफी अच्छा रहता है कोई कीडे मकोडे ने काट लिया है जैसे तत्या है या फिर जो और भी कीडे होते हैं तो जहां पर कीडे ने काटा है वहां पर इसकी पत्तियों का पेश लगा दो काफी आराम मिलता है सूजन नहीं आती है इसकी पत्तियों चवाने को अगर अच्छा नहीं लग रहा है नहीं रस पीने को अच्छा लग रहा है तो हम एक कपतोरी में पानी लैं उसमें 3-4 पत्तियों डालें दो तीन फूल डालें और चारपा संटे के लिए धक के रख ड़ें फिर उसके बाद छान के पी लें ये भी अच्छा काम करेगा इसके जो सफेद कलर के फूलों वाला पौदा है वो कैंसर के फिसंट के लिए बहुत अच्छा है कैसे यूच करना है कैसे देना है ये मुझे नहीं पटा है अगर कोई गंबील बिमारी है तो इसका सेवन अपने डॉक्टर को पूछ कर भी करें वर्ना ना करें फ्रैंस इसका कोई साइड इफेक्ट तो नहीं है फिर भी सबका शरीर एक्टेसा नहीं होता है जब हम इसकी शुरुआत करते हैं थोड़ी कम लेक्ट से करें अगर हमें वो सूथ हो रही है तो हम इसकी मात्रा बढ़ा सकते हैं फिर भी हमें इसकी मात्रा जादा नहीं लेनी है तीन या चार पत्ती से जादा हमें कभी नहीं लेनी है तो फ्रेंट आप ये पौदा अपने ज़र पर कब ला रहे हैं आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो यूजफूल लगा हो तो प्लीज लाइक करें और कमेंट में मुझे बता है थैंक्स पर वाचिंग